आप सभी लोग को Pihu's Kitchen में स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई एक सिंपल सी रेसिपी baingan ki sabzi की। घर में जो मसाला है उसी मसाला से हम baingan ki sabzi बनाकर तैयार करेंगे, वो भी खाने एकदम लाजवाब। बहुत लोग ऐसे हैं कि baingan ki sabzi खाना पसंद नहीं करते हैं। तो देखिए इस ट्रिक से आप लोग बनाएंगे घर के अंदर तो आपकी का सभी लोग को पसंद आएगा खाना। तो आप लोग कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, आप लोग कमेंट करने के लिए आप लोग मत भूलना। तो देखिए हमने सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले ग्रीन वाला baingan लिए। आप यहाँ पर कोई भी baingan ले सकते हैं जो आपके पास है, चाहे मार्केट से लाए चाहे घर है तो और अच्छा है। तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले साफ़ कर लेते हैं और हम लिए हैं यहाँ पर दो आलू। तो दो आलू को भी हमने छिलका हटाकर उसको हम कटिंग कर लिए हैं दो भाग में। चलिए अब हम गैस पर ले लेते हैं कढ़ाई। तो देखिए कढ़ाई को हमने गैस जलाकर रख दिए हैं गर्म होने के लिए। तो हम यहाँ पर डाल देते हैं दो चम्मच तेल। तो हमारा जैसे तेल गर्म हो जाएगा उसे हम baingan को और आलू को हम यहाँ पर दो से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हम यहाँ पर बता रहे हैं अगर आलू baingan में नहीं डालना है तो आपने एक से भी कर सकते हैं। हमारी बच्ची है तो वो आलू खाना बहुत पसंद करती है, तो हम यहाँ पर उसके लिए दो आलू ले लिए हैं। तो देखिए हम इसको अब कवर कर कर दो से चार मिनट तक हम यहाँ पर इसको फ्राई कर लेंगे एकदम लो मीडियम फ्लेम पर। तो देखिए हम यहाँ पर कवर कर दिए हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा है। तो इसको हम बीच में एक बार हम चला लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चार से पाँच मिनट हो गया है, हमारा baingan जो है अच्छे से पक गया है, हमने फ्राई कर लिया। चलिए अब हम एक एक कर कर बाहर निकाल लेते हैं कढ़ाई से। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हम यहाँ पर लिए हैं चार पाँच लहसुन की कली, हरी मिर्च है, एक आदि का टुकड़ा, एक प्याज है और हम यहाँ पर लिए हैं मूंगफली। इसका हम छिलका निकाल दिए हैं भून कर। अब हम यहाँ पे एक ले लेते हैं ग्राइंडर जार, इसमें हम पीस कर पाउडर बना लेकर तैयार कर लेंगे। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हम यहाँ पर मूँगफली का पाउडर बना लिए। अगर आपके पास मूँगफली का पाउडर हो तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, अगर नहीं तो आप बना लेना। इस baingan ki sabzi में बहुत टेस्टी लगेगा, खाने एकदम लाजवाब रहेगा। तो चलिए सब्ज़ी बनाना हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सब्ज़ी बनाने के लिए हम यहाँ पर बचे हुए तेल में ले लेते हैं एक चम्मच जीरा। तो हल्का जीरा हमारा जैसे चटक जाएगा, इसका कच्चापन दूर हो जाएगा। हम यहाँ पर कटी हुई एक प्याज को भी हम साथ में भूज लेते हैं। तो कुछ सेकेंड हम प्याज को भी गैस का फ्लेम एकदम हाई रखकर हम यहाँ पर प्याज को पका लिए हैं। तो अब पकाने के बाद हम यहाँ पर डाल देते हैं अदरक और लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट हम बनाकर तैयार किए उसको भी हम यहाँ पर अच्छे से पका लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं इसका कच्चा फ्लेवर दूर होने के बाद हम यहाँ पर जो मूंगफली को लिए हैं उसको हम दो चम्मच डालें, पूरे हम पाउडर यहाँ पर हम नहीं डालेंगे। साथ में हम मसाला ऐड कर देते हैं, धनिया पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच garam masala, आधा चम्मच हम यहाँ पर ले रहे हैं कलर के लिए काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, तीखी नहीं होती है। तो हम यहाँ पर एक ले लेते हैं पिसे हुए टमाटर का हमने पेस्ट बनाकर तैयार किए, उसको भी हम पका लेते हैं मसाला के साथ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आधा चम्मच हम यहाँ पर पानी ले लेते हैं। हमें यहाँ पर ज़्यादा पानी नहीं डालना है कि हमारा मसाला जो है अच्छे से तो हम मसाला को एक से दो मिनट तक हम पका लेंगे। जब तक पकाएंगे कि हमारा मसाला का तेल जो है अलग ना हो जाए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मसाला का तेल जो है अलग हो गया है। तो चलिए अब जो हम baingan को फ्राई कर कर रखें उसको हम यहाँ पर अच्छे से मिला लेते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कितने अच्छे से हम यहाँ पर कोटी कर दिए हैं। तो आप लोग इस ट्रिक से ज़रूर आप लोग baingan की सब्ज़ी बनाइए, सभी लोग को पसंद आएगा खाना। जिसको नहीं पसंद है वो भी यहाँ पर खाने लगेंगे। तब यहाँ पर हम डाल देते हैं पकने के लिए थोड़ी सुन पानी। तो देखिए हम यहाँ पर एक कप पानी को डाल दिए हैं। तो आप यहाँ पर रोटी, चावल, पराठा किसके साथ खाना पसंद करेंगे उसी हिसाब से आप पानी डाल देना। चावल के साथ खाना है तो उसके हिसाब से आप डाल लेना। तो आप देख सकते हैं हम यहाँ पर डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक लास्ट में। तो चलिए इसको हम कवर कर कर पका लेते हैं।
तो यहाँ पर पकाते हुए सात से आठ मिनट हो गया है। ये आप लोग देख सकते हैं हमारा ग्रेवी जो है बिल्कुल कम हो गया है, अच्छे से सब्जी पक गई। तो इसके ऊपर हम थोड़ी सी कोटी कर देते हैं हरी धनिया की पत्ती।
तो यहाँ पर हम धनिया को भी अच्छे से मिला लेते हैं और गैस हम कर देते हैं यहाँ पर बंद। हमारी सब्जी और रेडी खाने के लिए तैयार है। तो आप यहाँ पर सब्जी baingan की किसके साथ खाना पसंद करते हैं, रोटी, चावल, पराठा के साथ, पुलाव के साथ, ज़रूर आप कमेंट में बताना कि किसके साथ आप खाना पसंद करते हैं। तो देखिए हमें रोटी के भी साथ और चावल के भी साथ, सभी के साथ खाने में अच्छी लगती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कलर भी कितना अच्छा है और प्यारा है, खाने में तो एकदम लाजवाब है। तो आप लोग ये सिंपल सी रेसिपी baingan की सब्ज़ी बनाकर खा सकते हैं, सभी लोग को पसंद आएगा, बच्चों को भी पसंद आएगा। आज की रेसिपी हमारी कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लोग लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग मत भूलना, आप लोग ज़रूर कर देना। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो।